नमस्कार दोस्तों, आज हम CBI और ED के विषय में विस्तार से चर्चा करेंगे और जानेंगे CBI और ED की शक्तियां और इनके कार्य और इनके विषय में जो प्रमुख बातें हैं उन पर हम आज विचार करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। CBI जैसे स्वरूप की स्थापना 1941 में विशेष पुलिस अधिनियम के तहत हुई थी और इसका जो कार्य था वह सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान भारत के युद्ध तथा आपूर्ति विभाग के साथ लेन देन में रिश्वतखोरी और भ्रष्टाचार की जांच करना था। और वर्तमान स्वरूप की बात करें तो 1 अप्रैल उन्नीस को गृह मंत्रालय के संकल्प के आधार पर संथानम आयोग की सिफारिश पर इसकी स्थापना की गई थी और जो संस्थापक निदेशक थे वे श्री डी पी कोहली थे। इसके अलावा जो CBI है यह सांविधिक संस्था नहीं है और इसे शक्ति दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 से मिलती है। शुरू में इसका संबंध केवल केंद्र सरकार के कर्मचारियों द्वारा किए गए भ्रष्टाचार की जांच से था। वर्तमान में निदेशक की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा तीन सदस्यीय समिति की अनुशंसा पर की जाती है। अगर बात करें इस समिति में कौन कौन है तो प्रधानमंत्री इस समिति का अध्यक्ष होता है। इसके अलावा लोकसभा में विपक्ष का जो प्रमुख नेता होता है वह भी इस समिति में शामिल होता है और इसके अलावा जो भारत के मुख्य न्यायाधीश है सीजेआई हैं वे भी इसमें शामिल होते हैं या फिर सीजेआई अपनी तरफ से किसी को नियुक्त कर सकते हैं। अगर बात करें इसके कार्यों की तो इसका जो प्रमुख कार्य है वह जांच करना, यानी केंद्र सरकार के कर्मचारियों के भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी और दुराचार आदि मामलों की जांच करना इसका एक प्रमुख कार्य है। इसके अलावा राज्य सरकार के अनुरोध पर किसी सार्वजनिक महत्व के मामले की जांच भी इसके द्वारा की जाती है। इसके अलावा राजकोषीय तथा आर्थिक कानूनों के उल्लंघन के मामले में भी यह जांच करती है। इसके अलावा ऐसे गंभीर अपराधों की जिनका राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रभाव हुआ है उनका जांच का कार्य भी CBI के द्वारा किया जाता है। और इसके अलावा भ्रष्टाचार निरोधक एजेंसियों तथा विभिन्न राज्य पुलिस बलों के बीच समन्वय स्थापित करने का काम भी CBI करती है। CBI भारत में इंटरपोल के नेशनल सेंट्रल ब्यूरो के रूप में भी काम करता है। इसके अलावा बात करें ED की तो ED की जो स्थापना है वह 1956 में हुई थी और ED एक कानून प्रवर्तन और आर्थिक खुफिया एजेंसी है। इसकी स्थापना 1 मई 1956 को हुई थी। इसकी स्थापना आर्थिक मामलों के विभाग के तहत एक प्रवर्तन इकाई के रूप में की गई थी। यह निदेशालय राजस्व विभाग वित्त मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन है। इसके अलावा जो ED का मुख्यालय है वह नई दिल्ली में है। इसका प्राथमिक उद्देश्य है कुछ प्रमुख अधिनियमों को लागू करना, जैसे prevention of money laundering act 2002, भगोड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम 2018, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट यानी फेमा 1999, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट यानी फेरा 1973। और इसके कार्यों में फेमा 1999 के उल्लंघन से संबंधित आसूचना एकत्र करना, विकसित करना और उसका प्रसार करना है। इस एक्ट ने फेरा 1973 को प्रतिस्थापित किया। फेमा कानून का जो उद्देश्य है देश में विदेशी मुद्रा बाजार के व्यवस्थित विकास और रखरखाव को बढ़ावा देना एवं विदेशी व्यापार व भुगतान को सुविधाजनक बनाना है। ED इस एक्ट के तहत हवाला, फॉरेन एक्सचेंज, निर्यात प्रक्रियाओं का पूरा न करना, विदेशी विनिमय का गैर प्रत्यावर्तन और उल्लंघन जैसी संदिग्ध गतिविधियों की जांच करता है। पूर्ववर्ती फेरा उन्नीस सौ तिहत्तर और फेमा उन्नीस सौ निन्यानवे के उल्लंघन के मामलों का न्याय निर्णय करना ED का कार्य है। इसके अलावा कार्यवाही के समापन पर लगाए गए दंड की वसूली करना भी ED का एक कार्य है। विदेशी मुद्रा और तस्करी निवारण अधिनियम के संरक्षण के तहत निवारक निरोध के मामलों की प्रक्रिया और सिफारिश करना ED का ही कार्य है। Prevention of money laundering act दो हज़ार दो के अपराधी के खिलाफ सर्वेक्षण, तलाशी, जब्ती, गिरफ्तारी, अभियोजन कार्रवाई आदि करना सब ED का कार्य है। यह एक्ट दो हज़ार पाँच में लागू हुआ था। इसका उद्देश्य मनी लॉन्ड्रिंग की समस्या से निपटना है। किसी स्थानीय पुलिस स्टेशन द्वारा दर्ज किए गए एक करोड़ से अधिक की आय अर्जित करने संबंधित आपराधिक मामले पर ED कार्रवाई करता है। धन की हेराफेरी के संदेह के मामले में ED संपत्ति की तलाशी, जब्ती और कुर्की का आदेश भी दे सकता है। निदेशालय मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों की पूर्वव्यापी जांच नहीं कर सकता। दो हज़ार पाँच से पहले अर्जित और शोधन की गई किसी भी संपत्ति की जांच पीएमएलए दो हज़ार पाँच के तहत नहीं की जा सकती। हालांकि अगर ऐसी संपत्ति का निपटान दो हज़ार पाँच के बाद किया जाता है तो यह मामला पीएमएलए के अंतर्गत आता है। ED को पीएमएलए की धारा अड़तालीस और उनचास के तहत जांच करने की शक्ति प्राप्त है। यहाँ पीएमएलए का मतलब है prevention of money laundering act दो हज़ार दो। CBI और ED भारत की दो प्रमुख एजेंसियां हैं जिनका कार्य देश में ऐसे माहौल को बनाए रखना है जिससे भ्रष्टाचार को बढ़ावा ना हो और देश के प्रत्येक नागरिक को न्याय मिल सके। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ED को यह स्वतंत्रता दी है कि वह केंद्र सरकार के निर्देश पर किसी भी राज्य सरकार में जाकर कार्रवाई कर सकती है और किसी भी रैंक के ऑफिसर पर कार्रवाई कर सकती है। ED के द्वारा की जाने वाली किसी भी कार्रवाई पर किसी भी राज्य सरकार के द्वारा रोक नहीं लगाई जा सकती है। जबकि CBI के मामले में कुछ ऐसा है, अगर राज्य सरकार चाहे तो वह उसको इजाज़त दे सकती है और राज्य सरकार अगर अपने स्टेट में CBI को इजाज़त नहीं देती तो केंद्र CBI को वहाँ भेजकर जांच नहीं करवा सकता। यह किसी भी राज्य सरकार के हाथ में होता कि वह CBI को अपने यहाँ जांच करने का अधिकार देती हैं या नहीं देती हैं। लेकिन यदि सुप्रीम कोर्ट CBI को यह निर्देश देता है कि वह उस राज्य में जाकर कोई भी कार्रवाई करे तो स्टेट की गवर्नमेंट को उस आदेश का पालन करना आवश्यक होता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश होता है वह सभी स्टेट में मान्य होता है। जबकि ED के मामले में ऐसा है कि स्टेट की जो सरकार है वह किसी भी तरह से उस पर रोक नहीं लगा सकती। और अब तो सुप्रीम कोर्ट का भी ऐसा ही कहना है कि स्टेट की कोई भी सरकार इस पर रोक नहीं लगा सकती और ED अपना कार्य करने के लिए स्वतंत्र है। और इसी ED की स्वतंत्रता के कारण अनेक राज्यों में जाकर छापे मार रही है और जिससे बड़ी संख्या में काला धन प्राप्त हो रहा है, जैसा कि आपने अभी बिहार और झारखंड जैसे राज्यों में देखा होगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें।